बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं escape velocity. First of all हम देखेंगे Escape velocity की डेफिनेशन, फिर हम इसके एक्सप्लेनेशन में डायग्राम और डेरिवेशन करेंगे, एंड पे फॉर्मूला ड्राइव करेंगे और देखेंगे फॉर्मूले में Escape velocity किस पे डिपेंड करती है, किस पे डिपेंड नहीं करती। तो आइए इसको स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल डेफिनेशन देखते हैं। तो बच्चों Escape velocity नाम से ही देखें अगर, Escape velocity, एस्केप का मतलब एस्केप कर जाना, निकल जाना। अब यहाँ पे Escape velocity है तो वो वेलोसिटी जिस वेलोसिटी से बॉडी अर्थ की ग्रेविटेशन फील्ड से एस्केप कर जाता है, यानी अर्थ की ग्रेविटेशन फील्ड से बाहर हो जाता है, मतलब इन्फिनिटी पे मूव कर जाता है, इन्फिनिटी पे चला जाता है। ठीक है, लास्ट टाइम हमने पढ़ा था एब्सोल्यूट पोटेंशियल एनर्जी, उसमें क्या कहा था कि बॉडी पे वर्क डन करते हैं तो बॉडी इन्फिनिटी पे चला जाता है, तो इन्फिनिटी पे ग्रेविटेशन फोर्स ज़ीरो होती है। और यहाँ पे क्या कह रहे हैं, बॉडी को हम इनिशियल वेलोसिटी देंगे, मूव करेंगे तो वो उसी वेलोसिटी से बॉडी कहाँ पे चला जाएगा, इनिशियल वेलोसिटी इन्फिनिटी पे चला जाएगा। जिस वेलोसिटी से इन्फिनिटी पे बॉडी जाएगा उस वेलोसिटी का हम नाम रख देंगे Escape velocity. और इन्फिनिटी वो पॉइंट है जहाँ पे ग्रेविटेशन फील्ड ज़ीरो है, ग्रेविटेशन फोर्स ज़ीरो है। यानी बॉडी को इन्फिनिटी पे ले जाने के लिए हम जो फोर्स लगाते हैं और जिससे हम बॉडी को वेलोसिटी देते हैं, जिस वेलोसिटी से ये मूव कर जाता है इन्फिनिटी पे, उस वेलोसिटी को हम इनिशियल वेलोसिटी कहते हैं। अब इसकी ना मैं डेफिनेशन में पॉइंट लिखता हूँ। मैं कहता हूँ कि यहाँ पे लेट कर लें कि ये मैं डायग्राम से समझा रहा हूँ, ये सर्कुलर अर्थ है, ये लेट कर लें इसका सेंटर है ओ से लिख लिया, और यहाँ से बॉडी अर्थ सरफेस पे आता है, तो सरफेस अर्थ तक, सेंटर से लेकर सरफेस ऑफ अर्थ तक ये जो डिस्टेंस बनेगा इसको हम रेडियस ऑफ अर्थ कहेंगे। ठीक है, अब बच्चों यहाँ पे सरफेस ऑफ अर्थ से बॉडी ऊपर की तरफ चलता है, ये आप लेट करें घर की छत पे आ गए हैं, फिर फर्दर मूव करें ये मीनार पाकिस्तान पे आ गए, फिर फर्दर और हाइट पे जाएँ तो आप ये के टू की पहाड़ी पे आ गए। पाकिस्तान में के टू की पहाड़ी है जो कि सेकंड नंबर पे आती है, हाईएस्ट के टू पहाड़ी है। और इससे भी ऊपर जाएँ तो ये माउंट एवरेस्ट आ जाती है। माउंट एवरेस्ट वर्ल्ड की हाईएस्ट पीक है, इससे ऊपर हाइट नहीं है वर्ल्ड पे। अगर के टू माउंट एवरेस्ट की पहाड़ी से भी ऊपर चले जाएँ, ये स्पेस पे चले जाते हैं। आप स्पेस में कहाँ पे चले गए, जहाँ पे ग्रेविटेशन फील्ड ज़ीरो हो गई है, ग्रेविटेशन फोर्स ज़ीरो हो गई है, इन्फिनिटी पे चले गए हैं। और यहाँ पे बॉडी को हम लेकर जाते हैं इन्फिनिटी पे, तो इन्फिनिटी पे ले जाने के लिए जितनी वेलोसिटी बॉडी की थी उस इनिशियल वेलोसिटी को हम क्या कहेंगे, Escape velocity. और बच्चों ये मिनिमम वेलोसिटी होती है, ये बात आपने याद रखनी है। Escape velocity मिनिमम वेलोसिटी है। मिनिमम वेलोसिटी का मतलब है कम से कम वो वेलोसिटी जिस वेलोसिटी से बॉडी इन्फिनिटी पे अर्थ की ग्रेविटेशन फील्ड से आउट हो जाएगा, उससे कम हम वेलोसिटी देंगे तो बॉडी ग्रेविटेशन फील्ड से आउट नहीं होगा। तो इसलिए हम कहते हैं the minimum velocity with which body goes out. Body क्या करता है, ग्रेविटेशन फील्ड से आउट हो जाता है, with which body goes out gravitation field, gravitational field से आउट हो जाता है, उस वेलोसिटी को हम क्या कहते हैं, Escape velocity. ठीक है, ये मैंने पॉइंट लिख दिया, ये आपकी बुक में डेफिनेशन लिखी हुई है। अगर आप अपनी बुक में फर्स्ट पैराग्राफ में देखें इस टॉपिक में तो डेफिनेशन है, वहाँ पे आपको मिल जाएगी। क्या है concept, minimum velocity with which body goes out gravitation field of earth is called escape velocity. ठीक है, अब इसकी वैल्यू कितनी होती है ये भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। Escape velocity की वैल्यू होती है 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। इसकी वेलोसिटी होती है 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। अब अगर ये कम से कम है, इससे ज़्यादा हो जाए नो इशू, अगर इससे कम हो जाए तो बॉडी अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड से आउट नहीं होगा, वो दोबारा अर्थ पे आके फॉल कर जाएगा। अगर यहाँ पे मैं रॉकेट की एग्जांपल लूँ तो रॉकेट को अगर लॉन्च करें तो रॉकेट जब लॉन्च होता है ये स्पेस की तरफ मूव करेगा और इसकी वेलोसिटी कम से कम कितनी होनी चाहिए, 11.2 किलोमीटर पर सेकंड, यानी एक सेकंड के अंदर 11.2 किलोमीटर इसके जो डिस्टेंस कवर हो रहा हो, एक सेकंड के अंदर 11.2 किलोमीटर डिस्टेंस कवर हो रहा हो, तो फिर ये क्या करेगा, अर्थ से आउट हो जाएगा, ग्रेविटेशन फील्ड से बाहर हो जाएगा। अगर इससे कम हो रॉकेट की स्पीड तो क्या होगा, यही रॉकेट दोबारा अर्थ पे आके फॉल कर देगा, ये अर्थ के अर्थ से बाहर आउट नहीं होगा। हर वो बॉडी जो अर्थ से बाहर हम लेकर जाना चाहते हैं, ग्रेविटेशन फील्ड से बाहर लेकर जाना चाहते हैं, उसकी कम से कम स्पीड कितनी होनी चाहिए, 11.2 किलोमीटर पर सेकंड। तो चलो बच्चे अब नेक्स्ट करते हैं। आपकी बुक में ना इस टॉपिक में ये डायग्राम नहीं दी हुई, ये मैंने जस्ट समझाने के लिए बनाई है। अगर बनाना चाहते हैं पेपर में तो बना लें नीट एंड क्लीन, नहीं तो आप नहीं भी बना रहे तो बाकी आप theory mathematical form derivation complete करेंगे। अच्छा, नेक्स्ट पॉइंट हम इसकी ना एक्सप्लेनेशन कर रहे हैं। तो बच्चों एक्सप्लेनेशन में हमने फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी ना डेरिवेशन, अ, करनी है, थ्योरी करेंगे और इसकी डेरिवेशन करेंगे। तो यहाँ पे जो हम देख रहे हैं कि बॉडी को जब हमने थ्रो किया, लेट ये सरफेस पे था, बॉडी को हमने सरफेस से थ्रो किया तो ये ऊपर की तरफ मूव करेगा। तो चूंकि मूव किया तो इसको का-, इस मूव कर रहा है तो इसमें काइनेटिक एनर्जी भी होगी, और इसमें स्टार्टिंग वाली इनिशियल काइनेटिक एनर्जी है तो इधर हम रख देंगे initial kinetic energy is equal to half M V square. Starting पे जो एनर्जी है जिसको मूव किया तो इसमें काइनेटिक एनर्जी होगी, और मूव करता हुआ इसने स्पेस से अर्थ से बाहर होना है तो इसकी जो एनर्जी होगी इसको कह दिया काइनेटिक एनर्जी, और काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला हम जानते हैं हाफ एम वी स्क्वायर होता है। अब इस फॉर्मूले में देखें वी आ रहा है, इस वी का नाम रखेंगे Escape velocity, और इसके सबस्क्रिप्ट में हम क्या लिख देंगे, E S C, E S C for escape. तो ये शॉर्टकट लिख दिया वी एस्केप, Escape velocity, ठीक है। तो अब देखें इस फॉर्मूले में काइनेटिक एनर्जी आ रही है, बॉडी मूव कर रहा है तो ऊपर जाता जाएगा, एक टाइम आएगा ये ग्रेविटेशन फील्ड से आउट हो जाएगा। अब ज़रा देखें एक और फॉर्मूला लिखते हैं, हमने लास्ट टाइम पढ़ा था एब्सोल्यूट पोटेंशियल एनर्जी। अब बॉडी सरफेस ऑफ अर्थ पे है, तो सरफेस ऑफ अर्थ पे है, फिर मूव करता हुआ कहाँ पे चला गया, इन्फिनिटी पे चला गया। तो सरफेस ऑफ अर्थ पे भी इसकी कुछ ना कुछ पोटेंशियल एनर्जी होगी, इन्फिनिटी पे भी कुछ इसकी पोटेंशियल एनर्जी होगी। हम देखते हैं अगर मैं सरफेस ऑफ अर्थ पे बात करूं तो इसकी जो एब्सोल्यूट पोटेंशियल एनर्जी है, एब्सोल्यूट पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, वो एनर्जी जो बॉडी को कहाँ पे ले जाए, सरफेस ऑफ अर्थ से आउट, ग्रेविटेशन फील्ड से बाहर ले जाए। तो ये कितनी होती है सरफेस ऑफ अर्थ पे हमने जो पढ़ी हुई है, ये होती है minus G M M divided by capital R, यानी ये वो एनर्जी है जो बॉडी को इन्फिनिटी पे ले जाएगी, अर्थ की ग्रेविटेशन फील्ड से बाहर ले जाएगी। अब इन्फिनिटी पे हम सपोज ये इन्फिनिटी पॉइंट है, तो इन्फिनिटी पे ग्रेविटेशन फोर्स कितनी होगी, सॉरी इन्फिनिटी पे एब्सोल्यूट पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी, ये जीरो होगी। अब जीरो क्यों होगी बच्चों, देखें ये पहले ही इन्फिनिटी पे है पॉइंट, तो मजीद इन्फिनिटी पे ले जाना, लेकर जाना है तो हमें एनर्जी नहीं चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी बॉडी इधर कहाँ पे है, इन्फिनिटी पे है, तो इसलिए इधर एब्सोल्यूट पोटेंशियल एनर्जी जीरो होगी क्योंकि बॉडी ऑलरेडी इन्फिनिटी पे है। यहाँ पे होगी सरफेस ऑफ अर्थ पे एब्सोल्यूट पोटेंशियल एनर्जी, क्योंकि बॉडी को सरफेस ऑफ अर्थ से कहाँ पे लेकर जाना है, इन्फिनिटी पे लेकर जाना है, तो यहाँ पे एनर्जी देनी पड़ेगी। लेकिन यहाँ पे ऑलरेडी इन्फिनिटी पे है तो एनर्जी नहीं चाहिए इन्फिनिटी पे ले जाने के लिए, क्योंकि ऑलरेडी इन्फिनिटी पे है, तो यहाँ पे इन्फिनिटी एब्सोल्यूट पोटेंशियल एनर्जी जीरो होती है। हमेशा याद रखना है इन्फिनिटी पे एब्सोल्यूट पोटेंशियल एनर्जी जीरो होती है। आप इसको सॉल्व भी करके भी बता सकते हैं फॉर्मूले से, ये आपकी बुक में नहीं है, जस्ट एक्स्ट्रा आपको बता रहा हूँ। अभी लास्ट टाइम हमने पढ़ा था minus G M M divided by cap small R, ये डिस्टेंस है। अब ये देखें मैं कहता हूँ ये डिस्टेंस इन्फिनिट हो गया, तो इधर लगा लेंगे minus G M M over infinity, क्योंकि डिस्टेंस को हमने कह दिया इन्फिनिटी है, तो इन्फिनिटी को यहाँ पे पुट करेंगे, तो पुट करेंगे तो हमारे पास ये समथिंग ओवर इन्फिनिटी आंसर हमेशा जीरो होता है। डिनोमिनेटर में इन्फिनिटी आ जाए तो आंसर जीरो होता है। यहाँ पे एब्सोल्यूट पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो रही है, जीरो हो रही है। तो देखें हमने क्या देखा कि इन्फिनिटी पे एब्सोल्यूट पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो गई, जिसको मैंने यू एफ से लिखा, तो इन्फिनिटी पे एब्सोल्यूट पोटेंशियल एनर्जी जीरो और यहाँ पे जो सरफेस पे कितनी है वो माइनस जी एम एम है, यानी जनरल फॉर्मूला लिखा हुआ है। अब देखें बॉडी की हमने एब्सोल्यूट पोटेंशियल एनर्जी देखनी है कि कितनी चेंज हो रही है। जब बॉडी इन्फिनिटी से सरफेस से इन्फिनिटी पे जाता है तो इसकी कितनी पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज हो रही है, तो इधर लिख रहा हूँ इंक्रीज इन पोटेंशियल एनर्जी। और ये जो इंक्रीज इन पोटेंशियल एनर्जी लिखा ना, ये पोटेंशियल एनर्जी बेसिकली कौन सी पोटेंशियल एनर्जी की बात करें, एब्सोल्यूट पोटेंशियल एनर्जी की बात करें, जिसको मैंने क्या लिखा हुआ है, final potential energy minus initial potential energy, ठीक है। तो अब देखिए इनको माइनस करते हैं, फाइनल कितनी आ रही है हमारे पास, जीरो आ रही है, तो यहाँ पे मैं जीरो लिख लेता हूँ। माइनस इनिशियल कितनी है, ये हमने फॉर्मूला लिखा हुआ है, तो इसका मैं फॉर्मूला लिखता हूँ minus G M M divided by capital R, ठीक है। ये फ-, एक तो नेगेटिव फार्मूले के में आ रहा है, सुपर पोटेंशियल एनर्जी के फार्मूले में, दूसरा चेंज का माइनस आ रहा है, फाइनल माइनस इनिशियल। अब ये नेगेटिव इंटू नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा, पॉजिटिव होगा तो हमारे पास अब जो फार्मूला आ जाएगा ये होगा G M M divided by capital R, और दूसरी तरफ क्या लिखा हुआ है, इंक्रीज इन पोटेंशियल एनर्जी, ये हमने लिख दिया इंक्रीज इन पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है। ये हमारे पास सेकंड फार्मूला आ गया। अब देखिए ये, अ, हमारे पास अब सुपर पोटेंशियल एनर्जी का फार्मूला आ गया। हमने बॉडी को कहाँ पे लेकर जाना है, सरफेस से इन्फिनिट पे लेकर जाना है, यानी अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड से आउट करना है, बाहर लेके जाना है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि यहाँ पे इनिशियल काइनेटिक एनर्जी इक्वल हो एब्सोल्यूट एनर्जी के। इनिशियल काइनेटिक एनर्जी किसकी इक्वल हो, इंक्रीज इन पोटेंशियल एनर्जी के। यानी इसका मतलब ये है, ये जो मैंने इक्वेशन लिखी है सबसे ऊपर, इसका मतलब ये है कि बॉडी को जब हमने मूव किया, काइनेटिक एनर्जी से मूव, इसको हिट किया, तो इसमें काइनेटिक एनर्जी आई, वो काइनेटिक एनर्जी कितनी हो, एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट एनर्जी के इक्वल हो, तो फिर बॉडी कहाँ पे जाएगा, अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इनिशियल काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला हम लिख लेते हैं। इनिशियल काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला हमने लिखा हुआ है, कितना है, हाफ एम वी स्क्वायर, और साथ सबस्क्रिप्ट में एस्केप लिख दिया। दूसरी तरफ इंक्रीज इन पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला लिखते हैं, और ये हमने क्या निकाला, G M M divided by capital R, ठीक है। ये इसका फॉर्मूला हमने निकाल लिया। अब इसमें इसको सोल्व करते हैं, ठीक है। तो सोल्व करें, यहाँ पे देखिएगा ये स्मॉल एम स्मॉल एम से कैंसिल हो जाएगा, बाकी जो फैक्टर आ जाएगा वो इधर लिख लें आप। यहाँ पे आ जाएगा one by two V escape square is equal to G capital M divided by capital R. Capital R radius of earth है, कैपिटल एम अर्थ का मैस है और स्मॉल एम बॉडी का मैस है जिसको ऊपर लेकर जा रहे हैं। स्मॉल एम सेम था, कैंसिल हो गया। अब we escape की वैल्यू फाइंड करते हैं, तो we escape square किसके इक्वल आ जाएगा, ये टू डिवाइड हो रहा है इक्वेशन की दूसरी साइड पे मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये आ जाएगा two G M divided by R, ये टू को मल्टीप्लाई कर दिया। अब अंडर रूट लेते हैं दोनों तरफ, तो अंडर रूट लिया तो यहाँ पे अंडर रूट स्क्वायर से कैंसिल हो जाएगा, यानी इधर मैं यूँ लिख लेता हूँ, यहाँ पे दोनों तरफ लिख लेते हैं, हमने दोनों तरफ स्क्वायर रूट लिया और यहाँ पे स्क्वायर रूट अंडर रूट से कैंसिल, तो ये क्या आ जाएगा, V escape is equal to, ये आ जाएगा two G M divided by R. ये हमारे पास Escape velocity का फार्मूला ड्राइव हो गया। इसको हम नाम रख लेते हैं, ये इक्वेशन वन है, ठीक है। ये इक्वेशन वन ड्राइव कर ली, ये Escape velocity का फार्मूला है। अगर आप इस फार्मूले को देखें तो ये Escape velocity डिपेंड कर रही है कैपिटल एम पे। कैपिटल एम क्या है? रेडियस, और कैपिटल एम क्या है? मैस ऑफ अर्थ। अर्थ का मैस है और अर्थ प्लेनेट है, और हमें पता है जो प्लेनेट है उसका मैस ज़्यादा होगा तो यहाँ पे Escape velocity किसके डायरेक्ट आ रही है? Escape velocity mass of planet के डायरेक्ट आ रही है। अगर मैस ऑफ प्लेनेट ग्रेटर होगा तो इसका मतलब Escape velocity भी ज़्यादा होगी। तो सबसे ज़्यादा मैस जिस प्लेनेट का होगा उसके लिए सबसे ज़्यादा Escape velocity होगी, मतलब उस प्लेनेट से निकलने के लिए Escape velocity ज़्यादा चाहिए। अब मैं अर्थ की बात करूं, अर्थ की कितनी मैंने बताई, 11.2 किलोमीटर पर सेकंड। इस फॉर्मूले से आप वैल्यू पुट करके ये निकाल सकते हैं वैल्यू, अभी हम निकालेंगे भी, ठीक है। तो अर्थ की 11.2 है। जुपिटर की बात करें तो जुपिटर की सबसे ज़्यादा है, ये आपकी बुक में टेबल भी दिया हुआ है, उसमें देखें तो 60 किलोमीटर पर सेकंड है, मतलब इसकी वैल्यू सबसे ज़्यादा है। इससे अगर आप बाहर निकलना चाहते हैं तो ज़्यादा स्पीड से आप निकलेंगे। तो ये एम सी क्यूज़ का ये जो टेबल है ना, Escape velocity दी हुई है टेबल में डिफरेंट प्लैनेट्स की, याद रखनी है, एम सी क्यूज़ भी आती हैं लाहौर बोर्ड में, ठीक है। अब ये जो, अ, नेक्स्ट, अच्छा एक और बात, ये प्लैनेट की मैं बात कर रहा था, तो प्लैनेट का जो सिस्टम है ये आप तरतीब से याद कर लीजिएगा। इसका एक मैंने फार्मूला बनाया हुआ है याद रखने के लिए, आप इसका फार्मूला you mind में रख लें। क्या इसका फार्मूला है? एम वेम जे सन। अब ये जो ये फार्मूला लिखना, ये वैसे याद जस्ट याद रखने के लिए बनाया है, आप कोई और भी बना सकते हैं। एम वेम जे सन, सन का मतलब सूरज नहीं है, ये वैसे ही जस्ट एक नाम रखा हुआ है। अब इसमें देखें पहला किस, एम मरकरी है, दूसरा वीनस है, अर्थ है, फिर मार्स, जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपच्यून, ठीक है। आपको पता है ना कि ये सेंटर पे सन होता है, सन, सन के सन सेंटर पे होता है और उसके सराउंडिंग में ये प्लैनेट्स मूव कर रहे होते हैं। तो ये फॉर्मूला मैंने रखा है, ये सारे तरतीब से हैं। सबसे नियरेस्ट सन के नियर कौन होता है? मार्स है, फिर वीनस, अर्थ, मार्स, जुपिटर, फिर सैटर्न, यूरेनस, फिर नेपच्यून। ये इसी तरह तरतीब से आ रहे होते हैं और इसमें सबसे ज़्यादा Escape velocity जुपिटर की है, ठीक है। अब बच्चों एक और फार्मूला हम ड्राइव करने लगे हैं Escape velocity का। तो इसके लिए ना दूसरे फार्मूले के लिए मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन का फार्मूला, और ये मैट्रिक में भी आपने पढ़ा हुआ है। ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन का फार्मूला आपको डायरेक्ट याद होना चाहिए, G M over R square, ठीक है। कैपिटल जी, कैपिटल एम और capital R. Capital R radius of earth, capital G gravitation, universal gravitation constant है, और एम मैस ऑफ अर्थ है। स्मॉल जी, स्मॉल जी ये एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है, जिसकी वैल्यू 9.8 भी होती है। अच्छा, हम यहाँ देखें ये कैपिटल आर स्क्वायर है, इसको दूसरी तरफ ले जाएं तो मल्टीप्लाई होगा, तो ये आ जाएगा G R square is equal to G M, ठीक है। अब ये हमारे पास वैल्यू आ गई जी एम की। जी एम की वैल्यू हम इक्वेशन वन में पुट करेंगे। मैं इक्वेशन वन इधर दोबारा लिख रहा हूँ, V escape is equal to two G M divided by capital R square root. अब इसमें आप देखें तो ये जी एम जो आ रहा है, इस जी एम की जगह हम ये वैल्यू पुट करने जा रहे हैं। जी एम की जगह लिख लेंगे small G capital R square. तो अब ये वैल्यू बन जाएगी V escape is equal to, ये आ जाएगा अंडर रूट टू वैसे रहेगा, जी एम की जगह पे क्या आ जाएगा G capital R square divided by क्या आ जाएगा कैपिटल आर आ जाएगा। और जब पुट किया तो इसमें हमने देखा ये वन are इसमें स्क्वायर में से कैंसिल हो जाएगा, तो बाकी जो हमारे पास वैल्यू रह जाएगी ये आ जाएगी V escape is equal to two G capital R under root. ये इसका फ-, दूसरा फार्मूला ड्राइव हो गया, इसको हम कह देते हैं ये इक्वेशन टू है। तो ये इक्वेशन वन है और यहाँ पे ये इक्वेशन टू है। इक्वेशन वन भी इक्वेशन टू भी, ये दोनों Escape velocity से फार्मूला ही हैं, ये दोनों Escape velocity हैं। अगर आप देखें ये फार्मूला कब यूज़ होगा, जब मैस ऑफ अर्थ गिवन होगा, मैस ऑफ अर्थ गिवन है या मैस ऑफ प्लेनेट गिवन है, आप यहाँ पे पुट करेंगे तो Escape velocity आ जाएगी। दूसरा फार्मूला ये इक्वेशन टू कब यूज़ होगी, जब रेडियस ऑफ प्लेनेट दिया होगा। प्लेनेट अगर अर्थ है तो अर्थ का ये रेडियस दिया होगा, पुट करेंगे, जी के वैल्यू पुट करेंगे, सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, Escape velocity आ जाएगी। ठीक है बच्चों, तो ये आज का टॉपिक था, इसको हमने कर लिया। एमसीक्यूज भी आती है एक वन। यहाँ पे क्वेश्चन आता है क्या Escape velocity mass of object पे डिपेंड करती है, तो हम कहेंगे Escape velocity mass of object पे डिपेंड नहीं करती। किस पे डिपेंड करती है, मैस ऑफ प्लेनेट पे डिपेंड करती है। तो यहाँ पे देखें ये कैपिटल एम आ रहा है, तो कैपिटल एम किसका मैस है, कैपिटल एम प्लेनेट का मैस है, तो Escape velocity क्या मैस ऑफ प्लेनेट पे डिपेंड कर रही है, स्मॉल एम नहीं आ रहा। तो स्मॉल एम कैंसिल हो गया था, हमने कैंसिल कर दिया था, तो हम कहेंगे कि Escape velocity mass of object पे यानी स्मॉल एम पे डिपेंड नहीं करती। तो बच्चों ये था आज का क्वेश्चन, आज का टॉपिक। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट लेक्चर में, इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।